हेलो एवरीवन, मैं chef Mini Indian aroma kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं यहाँ पर kachche angare ki biryani, है ना। बिरयानी तो सबको पसंद होती है और आज हम इतनी झटपट ऐसी लजीज बिरयानी बनाएंगे कि आपको मज़ा आ जाएगा और सारे टिप्स मैं आपके संग शेयर करूँगी, लास्ट तक बने रहिए।
अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। ये जो बेल वाला आइकन है ना, इसे दबा दें और यहाँ पर ऑल आ गया है तो बस अब आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहेगी। Thank you.
तो देखिए यहाँ पर ये खड़े मसाले हैं जो हम पानी में डालेंगे। पानी जब भी हम चावल चावल बनाते हैं बिरयानी का, उसमें खड़े मसाले आप ज़रूर डालें, उसमें बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। तो एक किलो मैंने यहाँ पर golden Sella ले लिया है। मैं सजेस्ट करूँगी कि आप हमेशा golden Sella से ही बिरयानी बनाएं, नहीं तो बिरयानी के चावल थोड़े से कभी कच्चे या कभी ज़्यादा ओवर कुक हो जाते हैं। और एक किलो चावल के लिए मैंने कम से कम साढ़े चार किलो पानी जो है एक बड़े पैन में ले लिया है और उसमें खूब सारा नमक डाल दिया है। नमक आप इस हिसाब से डालें कि जब आप पानी को टेस्ट करें तो उसमें नमकीन टेस्ट आए और उसमें दो कलछी भर के आपने oil डाल देना है। और अब ये जो आपके चावल भीगे हुए थे ना, वो तब डालें जब पानी अच्छे से उबल जाए। और सबसे बढ़िया ट्रिप टिप आपका ये है कि पाँच मिनट तक जब पानी में उबाल आ जाए चावलों में, उसे उबलने दें और फिर गैस को ऑफ़ कर दें और फिर चावलों को ढका रहने दें बिल्कुल अलार्म लगाकर पाँच मिनट तक, तो आपके चावल परफेक्टली गल जाएंगे बंद गैस के ऊपर। और फिर चावलों को अपने आप जो है ड्रेन कर दीजिए, आपके बिल्कुल परफेक्ट चावल बनके तैयार हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही चावल आपको चाहिए, आपका एक एक चावल खिला हुआ बनेगा, मैं भी आपको आगे दिखाऊंगी। और बस पाँच सात मिनट बाद चावलों को एक बड़ी ट्रे या थाली के ऊपर फैला दें पंखे के नीचे, तो उससे क्या होगा, आपका चावल जो है सूख जाएगा अच्छे से और उस पर थोड़ा oil और स्प्रे कर दें। और यहाँ हम बनाने जा रहे हैं बरिस्ता। यहाँ मैंने 400 ग्राम के करीब कच्ची प्याज ले ली थी और इसे जो स्लाइज़र होता है उससे इक्वली स्लाइस कर लिया था और फिर उसे हमने मीडियम से हाई के फ्लेम के ऊपर प्याज को तल लेना है। और जब प्याज के अंदर golden कलर आए उसे बाहर निकाल कर एक सूखे पेपर के ऊपर, ब्राउन पेपर के ऊपर आप फैला दें तो आपकी जो प्याज है उसका oil सारा वहाँ एब्जॉर्ब हो जाएगा और प्याज आपकी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब देखिए हम chicken को फ्राई करने की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने पैन ले लिया है, उसमें थोड़े मोटे मसाले डाले oil के साथ और अब मैं डाल रही हूँ अपना chicken. Chicken यहाँ मैंने एक किलो ले लिया था और chicken को भी मैंने सिर्फ प्रिक किया है और कुछ भी नहीं किया है। तो झटपट बनेगी ये बिरयानी। और इसमें अब हम डाल देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट, बहुत ज़रूरी होता है, और उसको डाल के अच्छे से चला लेंगे कि उसका फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। अब हम डाल देते हैं इसके अंदर थोड़ी सी हल्दी। हल्दी डालने से कलर बहुत अच्छा निकल के आता है बिरयानी का और हल्दी तो वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद है, तो हल्दी थोड़ी सी आप ज़रूर डालिए और इसको भी चला लें जो कि हल्दी का कच्चापन जो है आपका निकल जाए।
और अब यहाँ हम डाल रहे हैं कश्मीरी मिर्च पाउडर। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल दें या चाहें तो दूसरा तेज़ वाला पाउडर डाल दें मिर्ची का और इसको चलाने। अब मसाले इस टाइप के जो है ना, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मिर्ची हो गई, नमक हो गया, नमक भी अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। और यहाँ मैंने डाला है चिली का जो ग्रीन चिली का पेस्ट होता है वो। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर Tomato puree. आप Tomato puree डाल दीजिए। अच्छा, चिलीज़ का पेस्ट अगर आपके पास ना हो तो आप चिलीज़ को स्लिट करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ हमने डाला है धनिया पाउडर, तो यहाँ ये धनिया पाउडर इसके अंदर चला गया है। और मसालों को हम अच्छे से क्या करेंगे, चला लेंगे कि आपके मसाले जो हैं अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये मैं डाल रही हूँ यहाँ बिरयानी पाउडर। मैं बिरयानी के मसाला जो है वो डाल रही हूँ और उसकी जो मैं लिंक आपका जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको बता दूँगी, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ धनिया और पुदीना कटा हुआ, ये अपने हिसाब से डालिए, अच्छे से डालिए, इनके फ्लेवर्स बहुत अच्छे आते हैं, तो आपका जैसा दिल करे उस हिसाब से डालिए। और यहाँ बीटन कर्ड है मेरे पास, वो मैंने डाल दिया है, इसको डाल देंगे और इसको भी चला देंगे। और थोड़ी देर क्या करेंगे, chicken को पकने देंगे मसालों के साथ। तो chicken और दही दोनों पानी छोड़ेंगे और आपका chicken जो है थोड़ी देर में गलना शुरू हो जाएगा। फिर हम डालेंगे इसके अंदर जो हमने बरिस्ता फ्राई करके रखा था ना, आधा बरिस्ता आप इस टाइम पर डाल दीजिए और chicken को पकने दीजिए। चाहे तो दस मिनट इसको ढक दें, ढक के बिल्कुल परफेक्ट आपका chicken जो है बन के तैयार हो जाएगा। हम चेक कर लेंगे, ये देखिए पानी इसका सूख गया है और chicken आपका बन के तैयार हो गया है। ये देखिए कितना बढ़िया chicken लग रहा है, तेल इसका ऊपर आ गया है। चेक करके देख लीजिए कितना परफेक्ट आपका गल गया है। और अब यहाँ आता है हमारा सीक्रेट पॉइंट जो है कच्चे अंगारा, जो इसका मेन की है ना वो यही है। आप एक कोयला लीजिए, बहुत देर तक उसको बिल्कुल लाल कर लीजिए और उसके बाद जो आपने chicken बनाया ना उसमें उसको रख दें, ऊपर से थोड़ा सा घी डाल दें या बटर डाल दें और इसको ढक दें कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए। चलिए अब इसकी लेयरिंग कर लेते हैं। एक बड़ा सा पैन लेते हैं और ये सारे जो आपको मसाले दिख रहे हैं ये सब उसमें जाएंगे, सारा सामान उसमें जाएगा, जिसमें बरिस्ता है, हरा धनिया है, पुदीना है, दोनों तरीके के ऑरेंज एंड रेड कलर हैं। और उसके बाद हम क्या कर देंगे, अपने जो हमने पैन था उसको ग्रीस कर लिया था, सारा chicken हम इसके अंदर फैला कर डाल देंगे। देखिए सबसे बेस्ट पार्ट है कि हमारे को इसको बहुत ज़्यादा दम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो हमारा chicken है उसके अंदर भी अपना फ्लेवर आ गया है और वो बिल्कुल अच्छे से गल गया है। और जो हमारे चावल हैं वो भी मैंने आपको बताया था कि ऑलमोस्ट डन है, है ना, तो वो भी आपके हो गए। तो बस अब सारा मसाला आप इसके अंदर डाल दीजिए फैला फैला के, जो कि chicken के पूरा इससे मसाले से कवर हो जाए। और बस उसके बाद इसकी लेयरिंग की तैयारी कर लेते हैं। जितना तेल मसाला बचे सब आप chicken के ऊपर डाल दें, बिल्कुल ऐसे। और अब हम चावलों का क्या करेंगे, हम चावलों को दो पार्ट्स में बांट लेंगे। तो आधा पोर्शन हम पहले डालेंगे, बिल्कुल अच्छे से जितने चावल हैं उसके आधे चावल आप ये बिरयानी के लेयर के ऊपर लगा दें। एक लेयर जो है वो पूरी चावलों की चली जाएगी इसके ऊपर और आधे चावल अपने पास साइड में रखेंगे। और यहाँ असली घी का भी यूज़ किया है मैंने, वो भी मैं आपको बताती हूँ। अब मेरे पास येलो कलर था तो मैंने एक लेयर में येलो कलर डाल दिया है और यहाँ डाल दिया मैंने थोड़ा सा धनिया, पुदीना, अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर स्लिटेड हरी मिर्चें, बहुत बढ़िया लगती हैं। थोड़ा सा आप बरिस्ता इसके ऊपर डाल दीजिए। और ये मैं डाल रही हूँ असली घी। तो असली घी यहाँ मैंने तीन से चार टेबल स्पून ले लिया था, उसे मेल्ट कर दिया था। और अभी आप देखेंगे मैं ये स्प्रे कर रही हूँ, मेरे पास स्प्रे बॉटल में केवड़ा जल था तो मैं इसको स्प्रे कर रही हूँ। आप क्या करें, नहीं तो अपने जो आपके ये है ना कलर्स, उनको आप केवड़ा जल के अंदर थोड़ा सा पानी के साथ भिगा लें और फिर डालें, तो बहुत अच्छा वो भी हो सकता है फ्लेवर एक इसका। और अब मैंने ऑरेंज कलर डाल दिया दूसरी वाली लेयर के ऊपर, और थोड़ा बरिस्ता, फिर धनिया, पुदीना, स्लिटेड हरी मिर्चें और ऊपर से घी। और ये जो रोटी का नॉर्मल आटा आपके घर में होता है ना, वो ले लीजिए, अपने पैन के सरकमफ्रेंस का उसको बिल्कुल लंबा लंबा आप इसको कर दीजिए, घुमा घुमा के एक इस रोल की तरह से कर लीजिए और बस चारों तरफ पैन के लगाइए। और बस जो ढक्कन था ऐसा लीजिए जो बिल्कुल आपकी बिरयानी को ढक दे। और इसको मैं अवन में लगा रही हूँ। अवन में मैंने इसको लगाया था 180 डिग्री के ऊपर पंद्रह मिनट के करीब। और अगर आप अवन पे नहीं लगाना चाहते तो आप गैस के ऊपर एक मोटा तवा रखिए, उसे तेज़ गरम कर लीजिए और फिर बस उसको आप हल्का कर दें और उसके ऊपर अपना बिरयानी का पैन रख दें और 10 मिनट तक उसको होने दें। आप खोल कर देखेंगे तो आपकी बिरयानी बहुत बढ़िया बन जाएगी। ये देखिए मैं आपको पहचान दिखा रही हूँ कि ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ जो आपको ब्राउन ब्राउन दिख रहा था ना, इसके ऊपर जो हमने बाहर आटा लगाया था उसके ऊपर जैसे रोटी के ऊपर पैचेस पड़ जाते हैं ना, उस टाइप के पैचेस पड़ जाएंगे, या आपका जो आटा है ना वो टूट के नीचे गिरने लगेगा, पक जाएगा। तो आप समझिए, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये ये जो आप देख रहे हैं ना ये ब्राउन ब्राउन ऐसा लगने लगता है। तो इसका मतलब आपकी बिरयानी जो है परफेक्टली बन गई है। अगर आप एक कनी चावल भी रखते हैं ना और इसको ऐसे लगाते हैं अंदर, तब भी आपका चावल ऐसे ही पकेगा। देखिए कितनी बढ़िया लजीज मज़ेदार रंगतदार बिरयानी हमारी बनके तैयार हो गई है। एक एक चावल का दाना खिला हुआ है, आपका चिकन बहुत बढ़िया से आ, गला हुआ है और संग में इसके अंदर जो खुशबू आ रही है, ओहो हो, तो मैं आपको क्या बोलूँ, वो तो जब आप बनाएंगे और इसे खाएंगे तभी आपको पता लगेगा। देखिए एक एक चावल का दाना खिल के बिल्कुल परफेक्टली बना हुआ है। तो बस अगर आपको भी ऐसी बिरयानी चाहिए और आप चाहते हैं बनाना, देखिए कितनी झटपट बन गई। तो मैंने आपको बताया चावल कैसे आप बना सकते हैं बिरयानी का, कि आपका एक एक दाना खिल के बने। बिरयानी का क्या आप नॉर्मल चावल भी ऐसे बना सकते हैं कि एक एक दाना आपका खिल के बनेगा। तो ये कैसे बनता है, फिर आपको देखिए कोई मैरिनेशन का झंझट नहीं हुआ, आपने फटाफट उसको चिकन को लिया और उसमें डाला और बन गया आपका, बन के तैयार हो गया है ना। क्या मज़ेदार कच्चे अंगारे की खुशबू के साथ हमारी जो बिरयानी बन के तैयार हुई है, ओहो। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ गई है तो प्लीज़ इसको फटाफट बना लीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर कर लीजिए। और अगर चैनल अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और कैसी बनी आपकी प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और बेल आइकन ज़रूर दबा दें। चलिए तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी रेसिपी के साथ या नए व्लॉग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और बढ़िया बढ़िया चीज़ें बनाइए। Happy cooking to you all, love you all.